नमस्कार, श्री राम एकेडमी के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। क्लास थर्ड जो कि हमारी भिन्न की है, इससे पहले हम लोग दो क्लास ले चुके हैं जिसमें मैंने आपको जो भिन्न जो हमारे चल रहा है चैप्टर उसके बारे में आपको बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट बताए थे, कुछ क्वेश्चन भी मैंने आपको करा दिए थे। आपके सामने जैसे आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर लास्ट टाइम मैंने आपको जो क्लास खत्म हुई थी हमारी, वहाँ से मैंने आपको ये क्वेश्चन करने के लिए कहा था कि आपको ये करना है। तो आई थिंक आपने कर लिया होगा ये क्वेश्चन। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं यहाँ पर। तो देखिए पहले इसको रफ कर लेते हैं। ओके, देखिए ये ये वाला जो है two upon five, eight upon सत्रह, यानी कि eight point seventeen, five upon eleven, eleven point twenty three, ये चीज़ है। इसमें सबसे बड़ी भिन्न कौन सी होगी? तो देखो जैसा कि मैंने कहा था कि एक निश्चित क्रम में बढ़ रहे हैं, या मतलब कोई अगर भिन्न एक निश्चित क्रम में बढ़े और हर भी एक निश्चित क्रम में बढ़े, तो देखो यहाँ पर इसको जरा आप सेट कर लीजिए, टू अपॉन फाइव, इससे बड़ी कौन सी है? पाँच बटे ग्यारह और आठ बटे सत्रह एंड ग्यारह बटे तेईस। देखो क्या देख देख पा रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पर ये तीन बढ़ाया प्लस तीन, ठीक है, यहाँ भी प्लस तीन हो रहा है और यहाँ भी प्लस तीन हो रहा है। यहाँ पे देखो प्लस छः हो रहा है, यहाँ पे प्लस छः हो रहा है और यहाँ भी ये प्लस सिक्स हो रहा है, यानी कि एक निश्चित क्रम में बढ़ रहे हैं। तो सबसे बड़ी भिन्न कौन सी होगी यहाँ पर? यहाँ पे होगी ग्यारह बटे तेईस सबसे बड़ी भिन्न होगी। तो यहाँ पे लिखा हुआ है सबसे बड़ी सबसे बड़ी भिन्न है ग्यारह बटे तेईस। तो ये चीज मैंने आपको पहले ही समझा दी थी। यहाँ पे ये क्वेश्चन एक और ले लिया जिसमें आप लोग को अब आई थिंक बिल्कुल क्लियर हो गई होगी आपकी जो भी ये जब अंश और अंश और हर निश्चित क्रम में बढ़े या घटे, घटने पर भी वही है, बस एक निश्चित क्रम में होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। जैसे यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि तीन तीन हो रहा है, यहाँ पर नीचे सिक्स सिक्स हो रहा है, ठीक है। अब आइए देखते हैं हम लोग आगे। अंश व हर में निश्चित क्रम में नहीं बढ़े, पहले बढ़ रहे थे अब निश्चित क्रम में वो नहीं बढ़े, तो उसे कैसे करेंगे? देखिए एक आपके सामने एग्जाम्पल ले लेते हैं। यहाँ देखो, आ, ये देखो इसमें क्या करते हैं, क्वेश्चन है हमारे पास दो बटे सात तीन बटे चार, पाँच बटे सात और दो बटे पाँच। अब जरा इसकी डेफिनेशन देखो, यहाँ पे लिखा हुआ है, यदि अंश व हर में वृद्धि या कमी एक निश्चित क्रम में नहीं हो तो उनका आरोही या अवरोही क्रम ज्ञात करने के लिए उनको दशमलव भिन्न में बदलकर हल कर सकते हैं या सभी का लय से निकाल कर भी उनको हम सॉल्व कर सकते हैं। तो हम यहाँ आपको दो तीन विधि बता देंगे, किसी से भी आप कर लेना, जो भी आपको सही लगे उसके हिसाब से फिर आप देख लीजिएगा। तो चलिए पहले कौन सी है, पहले हम देखते हैं दशमलव भिन्न से, ठीक है। अब ध्यान से आपको डिवाइड सीख जाओगे, सब कुछ सीख जाओगे, तो बहुत ध्यान से देखना, जिनको नहीं आता बहुत आपको थोड़ा अजीब लगेगा ये चीज़, लेकिन आप जिसने पढ़ ली वो उसके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो सबसे पहले हम क्या करें, इसको देखते हैं दो बटे सात को कैसे करेंगे दशमलव भिन्न में। तो सात का दो में क्या करेंगे, भाग करेंगे। तो भाई ये छोटा नंबर है, ये बड़ा नंबर है, तो जाएगा नहीं, तो पहले हम जीरो लगाएंगे, फिर एक पॉइंट लगा देंगे, ये हो गया, ठीक है। अब इसे क्या करो, सात दूनी चौदह, सात इक्कीस हो जाएगा, और यहाँ पर हमने ये कितना बचा, छः बचा, और ये जीरो हो गया। अब सात आठ छप्पन, अब कोई बात नहीं, इसे दो ही अंक तक कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जीरो पॉइंट एट आ गया। दो बटे सात को हम क्या ले सकते हैं, जीरो पॉइंट टू एट, यहाँ पे मैं लिख जाऊंगा। दूसरा देखते हैं हम लोग तीन बटे चार, इसे कैसे करेंगे, चार का भाग दिया हमने तीन में, नहीं जाएगा, तो हमने क्या किया, एक शून्य लिया उसे पॉइंट लगा दिया। अब कितना आएगा इसके अंदर, देखो पहले हम लोग सात बार करेंगे और फिर ये दो बच गया और पांच बार है, ये हो गया, यानी कि तीन बटे चार को हम लिख सकते हैं जीरो पॉइंट सेवन फाइव। अब देखते हैं आगे और, सात के साथ आप लिखते चलिए, जैसे कि अपनी भूल नहीं जाओ बाद में। अब देखते हैं हम लोग पाँच बटे सात, यानी कि पाँच बटे सात को कैसे कर सकते हैं आप। तो यहाँ देखिए ये सात है, ये सात यहाँ आ गया बाहर और ये पाँच आ गया। फिर से वही छोटी संख्या है तो वही पॉइंट लगा के करेंगे, यहाँ पचास हो गया। तो देखिए सेवन सेवन या फोर्टी नाइन, सातों सातों उनचास, ये हो गया यहाँ पर, और ये अगेन यहाँ पे किया हमने तो ये एक बार गया तो ये सात, देखो दो पॉइंट दो अंक तक ही निकालना है। तो ये हो गया पाँच बटे सात को हमने जीरो पॉइंट इकहत्तर कर दिया। इसके अलावा लास्ट बता दो बटे पाँच, इसको भी सॉल्व कर लेते हैं। दो में पाँच का वाला लगाया, ये देखो पाँच चौका बीस, ये हो गया, यानी कि ये एक बचा जीरो पॉइंट फोर। अब यहाँ पे देखते हैं कि सबसे बड़ी संख्या कौन सी है। तो देखो देख लीजिए इसमें सबसे बड़ा कौन नजर आ रहा है, जीरो पॉइंट टू एट। उसके बाद देखो ये रहा सबसे बड़ा, कौन सी है, जीरो पॉइंट सेवन फाइव सबसे बड़ी है हमारे पास। तो यानी कि थ्री पॉइंट फोर सबसे बड़ी, इसको ऐसे लिख लो, देखो थ्री पॉइंट फोर, उससे फाइव पॉइंट सेवन, उसके बाद हाँ जी, उसके बाद देखो ये रही लास्ट वाली दो बटे पाँच, ठीक है, और ये लास्ट में दो बटे सात। इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं। इसे मैं अलग कलर से लिख कर देता हूँ जिससे आपको समझ में आ जाए। ये वाला तीन बटे चार सबसे बड़ा, उससे छोटा पाँच बटे सात, उससे छोटा दो बटे पाँच ये रहा, और उससे छोटा ये। तो इस तरीके से ये इसको आप अगर आप ये तो हो गया घटते क्रम में, बढ़ते क्रम में लिखोगे तो कैसे लिखोगे, तो यहाँ पर इसको इस तरीके से लिख दीजिए उल्टा, तो आपको ये आने मैंने आपको समझा दिया इसमें। जरा देख लेते हैं और नोट डाउन कर लीजिए इसको आप। अब हम देखते हैं सेकंड मेथड। सेकंड मेथड क्या है देखो जरा, हमारे पास संख्या क्या थी, हमारे पास संख्या थी दो बटे सात, तीन बटे चार, पाँच बटे सात और दो बटे पाँच। देखो सबका लेसे निकाल लो, लेसे के निकालने सिखाया था मैंने आपको, कैसे निकालेंगे, सात चार सात पाँच, वापस चेक कर लीजिए, सात चार सात पाँच, ठीक है। पहले दो से काट लेंगे, फिर दो से काट लीजिए, फिर पाँच से और फिर सात से। तो देखो कितना हुआ, पाँच दूनी दस, दस दुआ बीस और एक सौ चालीस आ गया। कितना आ गया आपके पास लेसे, एक सौ चालीस आ गया। अब इस लेसे का मतलब क्या है, इस लेसे का मतलब ये है कि आपको जो नीचे वाली संख्या है ना इसकी हर, उनको समान करना है। समान कैसे करना है देखो जरा, सात का भाग अगर 140 में देंगे तो कितनी बार जाएगा, 20 बार जाएगा, यानी कि 20 का ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर लो, ठीक है। तो कितना हो गया ये आपके पास, ये 40 हो गया और यही सात दूनी चौदह, एक सौ चालीस हो गया। पहला समझ में आ गया। अब इसका आगे इसमें भाग कर लो, 40 के अंदर 4 का भाग किया, कितना भाग गया भाई, चार तीन बारह, ठीक है, और चार पंजे बीस। अब हमने क्या किया, फिर से ये नीचे 40 आ गया दूसरी बार के लिए, और 3 का 35 से मल्टीप्लाई किया, तीन पंजे पंद्रह और तीन तीन नौ, नौ और एक दस, एक सौ पाँच आ गया आपके पास। हर हम क्या कर रहे हैं, हर समान कर रहे हैं। इसके बाद हमने क्या किया, हमने पाँच बटे सात फिर वही किया, देखो सात का फिर भाग एक सौ चालीस देंगे तो कितने आएगा, बीस बार जाएगा, तो बीस का गुणा पाँच, पाँच से किया और बीस का गुणा सात का किया तो कितना हुआ, एक सौ चालीस आ गया, ऊपर कितना हो गया, सौ हो गया। इसके बाद हमने क्या किया, दो बटे पाँच और फिर हमने एक सौ चालीस में भाग दिया किसका, पाँच का, तो कितनी बार जाएगा देखो, पाँच एकम, पाँच दूनी दस और पाँच तो चालीस, अट्ठाईस चार, तो अट्ठाईस का ऊपर नीचे क्या कर देंगे हम लोग, गुणा कर देंगे। देखो कितना बचा यहाँ पे, तो ये तो एक सौ चालीस ही आ गया, ऊपर दो अंटो सोलह, दो चार, चार और एक पाँच। अब देखिए इसमें से सबसे बड़ा कौन सा आ रहा है, सबसे बड़ी ये है तीन बटे चार, यानी कि तीन बटे चार सबसे बड़ी हो गई। देखो यहाँ पे तीन बटे चार सबसे बड़ी हो गई आपकी। उसके बाद हम देखेंगे पाँच बटे सात बड़ी थी जो सौ आ रहा था जिसमें, ठीक है। इसके बाद हमारे दूसरी जो आ रही थी यानी कि दो बटे पाँच, और उसके बाद हमारा आ रहा था दो बटे सात, ये गायब हो गया, कोई बात नहीं, लेकिन आपको पहले बता दिया था मैंने, आपको जिस तरीका वो तो समझा दिया आपको कि जो सबसे बड़ा था वो बस आपको क्या करना है, इसमें हर समान करना है और जो संख्या बड़ी आ रही है उसको लिखते जाना है। तो ये तो घटते क्रम में हो गया, सबसे बड़ी फिर उसे छोटी फिर उसे छोटी फिर उसे छोटी। अगर इसको बढ़ते क्रम में लिखना है तो दो बटे सात पहले आ जाएगा, फिर इस तरीके से सिंबल इधर हो जाएगा। तो हमेशा इस तरीके से क्वेश्चन दो तरीके समझा दिए, चाहे पॉइंट से निकाल लो और चाहे आप हर को समान करके, हर को समान करने के लिए क्या करेंगे हम लोग, लैसे निकालेंगे, फिर लैसे के अंदर जो उसके हर है उनका भाग करेंगे और जो संख्या निकल के आएगी उनका ऊपर नीचे क्या करेंगे, गुणा करेंगे। तो इस तरीके से आपको ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। अगर आपको करना है, जो आपको इजी लगता है वो कर सकते हो। एक तीसरी विधि भी होती है, वो भी आपको हम बता देंगे बाद में, अभी देख लो। अब आगे हम बढ़ते हैं, नेक्स्ट हमारे जो है दशमलव भिन्न। दशमलव भिन्न यानी कि जो पॉइंट वाली भिन्न होती हैं वो उसे कहते हैं हम लोग दशमलव भिन्न। अब देखो, दशमलव भिन्न को साधारण साधारण भिन्न में बदलने के लिए नीचे यानी कि हर के स्थान पर दशमलव के स्थान पर एक तथा दशमलव के बाद जितने अंक हो उतनी ही शून्य लगा देते हैं। अब इसको समझो कैसे। जैसे मान लीजिए आपसे बोला जाए, ये देखो मैंने पहले ही आपको बताया था कि ये है, कैसे करेंगे इसको भिन्न बदलने के लिए। ये जो ए पॉइंट है इसके नीचे क्या लगाया हमने, वन लगाया। इसके आगे कितने पॉइंट, पॉइंट का कितने संख्या है, दो एक दो, तो यहाँ पे लगा दिया जीरो। तो इसको कैसे लिखेंगे, फोर्टी थ्री बटे हंड्रेड, ये हो गया। बहुत ही जी है ये तो। वैसे मान लो zero point zero zero five, अब इसे क्वेश्चन भी करेंगे हम, यहाँ पे वन लगा दिया और यहाँ पे एक दो तीन। अब आप कहोगे सर ये तो जीरो है, यहाँ पर देखो पॉइंट के बाद अंक से पहले अगर जीरो है तो, तो इसकी वैल्यू है एक दो तीन। अगर मान लो इसके यहाँ पर एक जीरो होता है इस तरीके से तो कोई वैल्यू नहीं है, लेकिन फिर तो इसको एक ही काउंट कर लेंगे, लेकिन अंक के बाद अंक से पहले तो इसको काउंट करेंगे, ये याद रखना। अच्छा, तो ये कितना हो गया हमारे पास, पाँच बटे हजार हो गया। इसको काट लेते हैं तो एक बटे पाँच दूनी दस, दो सौ, तो ये इसकी हो गई साधारण भिन्न। ठीक है, ये सरल हो गई बिल्कुल, मतलब इससे ज़्यादा ये नहीं होगी सही। अब देखिए, और यहाँ पर एक और देखिए, लिख लीजिए, यदि अंश व हर में दशमलव के बाद वाले अंकों की संख्या समान हो तो दोनों से दशमलव हटा देते हैं। अब इसको क्या मतलब बोला मैंने वो देखो समझो। जैसे मान लीजिए यहाँ पर एक बटे बत्तीस और जीरो पॉइंट टू फाइव है, तो दोनों दो अंकों के बाद तो यहाँ पर ये दशमलव हट जाएगी, यानी कि समान अंकों के बाद अगर दशमलव है तो ये हट जाएगी। लेकिन अगर मान लीजिए यहाँ पर ये इस तरीके से होता फोर थ्री सेवन फाइव और ये होता पैंतीस बटे पैंतीस पॉइंट सात, अब क्या करोगे? हम्म तो भाई यहाँ पर एक पे ज़्यादा हो गई, तो अब क्या करना है, आप थोड़ा ध्यान समझो क्या करना है आपको। यहाँ पे हम क्या करेंगे, कितने पॉइंट, अब आपको लिखना क्या है, इसको मैंने पहले सिंपल लिख लेता हूँ आपको, जैसे ये देखो ये लिख दिया और ये पैंतीस ये लिख दिया, यहाँ पे मैंने एक लगाया, जो यहाँ था उसको यहाँ पे ले आया हम, जो पॉइंट थे यहाँ पे ले आया, और पॉइंट का कितनी अंक थे, एक दो तीन, तो यहाँ पे हमने एक दो तीन, और जो ये नीचे वाला है इसका एक ऊपर चला जाएगा, ये क्या चला जाएगा ऊपर, और पॉइंट कितना, पॉइंट का कितने अंक है, एक अंक है, तो यहाँ पे ये आ गया। ओके, अब इसको देखो समझो कैसे, अब क्या करना है आपको, एक जीरो से एक जीरो कट गया, यानी कि कितना बचा ऊपर, चार तीन सात पाँच, और एक से करेंगे तो वही हो जाएगा, और नीचे कितना आ जाएगा तीन पाँच सात डबल जीरो, ये इसकी संख्या हो गई। अब अगर ये कट रहा है तो काट लो, वैसे अगर आंसर इतना बड़ा क्वेश्चन अगर आएगा तो वो आपको काटने के लिए नहीं कहेगा, आपको सिंपली कहेगा कि भाई ये है ये है, ऐसे तो निकाल दो, ये निकल गया। अब एक और समझ लें इस टाइप का कोई क्वेश्चन देखें फिर आप बताइएगा। जैसे समझो कि चार दो पॉइंट तीन पाँच आठ और नीचे दे दिया जीरो पॉइंट दो एक, कैसे निकालेंगे? ये तो मुश्किल वाला सवाल दे दिया सर आपने। देखो कोई मुश्किल नहीं है, यहाँ समझो फोर्टी टू मैंने क्या कहा था तीन पॉइंट आठ लिख लिया यहाँ पर और ये इक्कीस लिख लिया, जीरो है तो कोई लिखो या मत लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता। इसका पॉइंट का एक वन ऊपर आ गया, पॉइंट का कितने एक दो, नीचे ऊपर देखो यहाँ भी पॉइंट एक नीचे लग दिया, एक दो तीन, दो जीरो दो जीरो कट गए। क्या लिखेंगे वो देखो, four two three five eight बटे एक, हम्म देखो हंड्रेड से कहते दो जीरो इसके आगे लगते हैं। मल्टीप्लाई करने का बहुत सिंपल तरीका है, इक्कीस अगर सौ से बढ़े तो वो दो जीरो लगा दो, सॉल्व हो गया। तो ये आपके आंसर हो गया। और एक और तरीका देख लेते हैं इसमें हम, यहाँ देखते हैं हम लोग, जैसे मान लो कि आपके पास उसने दे दिया चार तीन चार दो पाँच और सात, और यहाँ दे दिया इसने ओनली दे दिया आपको पाँच ही दे दिया। आप क्या करोगे? अब तो बहुत सिंपल है, नीचे पाँच कितने हैं, अब देखो यहाँ पर मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ, कितने जीरो लगा देंगे, तीन जीरो लगा देंगे, ये हो गया सॉल्यूशन। अच्छा कौन सी संख्या बड़ी है इसमें से? ये नीचे वाली संख्या बड़ी है, ऊपर वाली छोटी है। तो ये समझ में आ गया आपके। अब देखते हैं शांत दशमलव भिन्न। शांत दशमलव भिन्न का मतलब क्या है? देखो, जब किसी अंश में हर का भाग देने पर दशमलव एक या दो अंक के बाद पूर्णतः विभाजित हो जाए, अर्थात दशमलव के बाद अंकों के बाद दशमलव शांत हो जाए, उसे हम बोलते हैं शांत दशमलव भिन्न। अब जरा इसको एग्जाम्पल समझ लेते हैं। जैसे पाँच का भाग भाग दिया हमने पाँच में, ठीक है। तो कैसे जाएगा देखो जरा, पाँच में दिया, एक बार गया, दो बार गया, दो दो चार, यहाँ पर अब इसे पॉइंट लगा दिया तो ये हो गया। अब इसको पाँच बार दिया तो कितना, ये शांत खत्म हो गया, पूर्णतः विभाजित हो गया तो ये शांत हो गया। और देखो जैसे मान लो यहाँ पे दिया तीन बटे चार, तो क्या किया हमने, तीन में चार का भाग दिया। अब देखो ये छोटी संख्या तो जाएगा नहीं तो जीरो लगाएंगे, फिर पॉइंट लगा देंगे। तो यहाँ पे जगह ये कितनी बार गया, अट्ठाईस एंड दो बच गया। अब देखो चार पंजो बीस, तो ये यहीं खत्म हो गया। तो इस तरीके से ये हो गई शांत। शांत मतलब जो रुक जाता है, यानी कि पूरी तरीके से खत्म हो जाता है, पूर्णतः विभाजित हो जाता है, उसको हम कहते हैं शांत दशमलव भिन्न। याद रहेगा आपको, बिल्कुल आराम आराम आपको समझा रहा हूँ, आराम आराम समझिए, जो कह रहा हूँ उसे लिखते जाइए, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे, कहीं भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आप देखते हैं नेक्स्ट, अशांत दशमलव भिन्न। देखिए आपके अशांत दशमलव भिन्न का मतलब क्या है, जब किसी अंश में हर का भाग दें तो वह दशमलव के बाद पूर्णतः विभाजित नहीं हो, पहले हो रही थी अब यहाँ पर नहीं, अर्थात उसका दशमलव शांत नहीं हो तो अशांत दशमलव भिन्न कहलाती है। ठीक है, अब इसको जरा हम लोग समझ लेते हैं। जैसे दस बटे तीन है, देखो जरा कैसे क्या होगा, तीन तिया नौ, एक हो गया, हमने यहाँ पॉइंट लगाया, फिर से इसको फिर तीन तिया नौ, फिर देखो फिर लगाया, फिर तीन तिया नौ, फिर तीन तिया नौ, इस तरीके से ये बढ़ता जा रहा है, यानी कि ये अशांत है, ये रुक ही नहीं रहा है। और जो चीज़ रुक नहीं रही है ये क्या हो गई, अशांत हो गई। तो आपको याद रखना है। अब इस अशांत दशमलव भिन्न के भी दो प्रकार होते हैं, कौन कौन से होते हैं वो देख लेते हैं हम लोग। एक होता है आवर्ती अशांत और एक होता है अनावर्ती अशांत। अब वो क्या होती है वो देखो, आवर्ती अशांत दशमलव भिन्न, देखो आपके सामने आ गया आवर्ती अशांत, इसको अनवासानी बोलिए तो इसको छोड़ो, सिंपल समझो। जब किसी अंश में, अंश क्या होता है याद है ना, ऊपर वाला अंश नीचे वाला हर, अंश में हर का भाग दे तो दशमलव के बाद की संख्याएं एक निश्चित क्रम में बढ़े तो आवर्ती अशांत दशमलव भिन्न कहलाती है। किस में बढ़े भाई, एक निश्चित क्रम में बढ़े तो अशांत, तो आवर्ती अशांत दशमलव भिन्न कहलाती है। आवर्ती अशांत दशमलव भिन्न परिमेय संख्या होती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि आवर्ती अशांत दशमलव क्या होती है, एक परिमेय संख्या होती है, ये आपको याद रखना है।
अब जैसे देखो समझो, दस बटे तीन भी एक क्या है, आवर्ती अशांत दशमलव भिन्न है। दूसरी समझो, जैसे मान लो कहाँ गया, हम्म, फिफ्टी सेवन में नाइन्टी नाइन का भाग दिया, कितनी बार जाएगा? तो अगर आप देखोगे तो ये इस तरीके से आ जाएगा, five seven five seven five seven. तो ये क्या है कि एक बढ़ता जा रहा है, ठीक है, लेकिन देखो एक निश्चित क्रम में बढ़ रहा है। निश्चित क्रम समझ रहे हो, five seven five seven five seven, ये कहते हैं निश्चित क्रम। अब ये बार बार आ रहा है, क्या आ रहा है, बार बार। और इनको बार बार अब ऐसे लिखने से अच्छा है कि हम एक एक बार एक का चिन्ह लगा दें, तो ये बार का चिन्ह होता है, बार यानी छड़, बार बार आ रहा है, तो इसे कैसे लिखेंगे हम लोग, जीरो पॉइंट फाइव सेवन बार, ऊपर ये लगा दिया हमने बार, ठीक है। जैसे दस बटे तीन था तो क्या हो रहा है, तीन तीन बार बार आ रहा था, तीन पॉइंट तीन, और इस तरीके से तो लिखना है, तो हमने क्या किया, तीन पॉइंट तीन बार बार, ये बार लगा दिया, इसका मीनिंग होता है बार। समझ में आ गई? तो अब आपको हम ये सिखाएंगे कि बार का मतलब क्या होता है और कैसे इसको हम लोग यूज करते हैं। तो याद समझिए, जो चीज़ बार बार आ रही है तो बार का चिन्ह क्या होता है, ये होता है बार का चिन्ह। ये जो डंडा दिख रहा है आपको, इसे कहते हैं बार का चिन्ह, और ये ऊपर लगता है इस तरीके से, तो इसे बोलते हैं हम लोग। और ये क्या होती हैं, ये आ सॉरी ये परिमेय संख्या होती हैं। क्या होती हैं ये, परिमेय संख्याएं ये होती हैं। अब देखो, अनावर्ती अशांत दशमलव भिन्न। अब अनावर्ती अशांत दशमलव भिन्न क्या है, जब किसी अंश में हर का भाग दें तो दशमलव के बाद वाली संख्या अनिश्चित क्रम में बढ़े। पहले निश्चित क्रम में थी, यानी कि three three point three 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 बढ़ी, तो ये निश्चित क्रम हो गया। Zero point five seven five seven five seven ये निश्चित क्रम हो गया। अनिश्चित क्रम कैसे होता है वो देखो समझो। जैसे छः बटे सात ले लिया, क्या ले लिया, छः बटे सात। अब छः बटे सात में आप करो तो पहले तो पॉइंट लगा दिया, ठीक है, ये आठ बार गया, छप्पन हो गया, कितना बचा, चार बचा, ठीक है। अब पांच बार गया, पैंतीस, फिर पांच आ गया, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब हम इसको फिर से फोर तो फोर्टी नाइन आ गया, ठीक है। अब देखो समझ रहे हो, चेंज हो रहा है, और यहाँ पर एक हो रहा है तो ये कितना हो गया, तीन आ गया। फिर देखो अट्ठाईस आ गया, फिर दो आ गया, फिर दो बार किया तो देखो इस तरीके से ये चेंज हो रहा है। तो यानी क्या क्या कहा था इसने, जब किसी अंश में हर का भाग दे तो दशमलव के बाद वाली संख्या अनिश्चित क्रम में, ये अनिश्चित क्रम है, ठीक है। तो इसे क्या कहेंगे हम लोग, अनावर्ती आसान दशमलव भिन्न, यानी कि एक निश्चित क्रम में नहीं बढ़ रही है। इस तरीके से आप ये आपको निकालना है कि भाई जिस तरह मैं छह अंकों तक निकालना है ना पॉइंट के बाद, ये आपको निकालना है, होमवर्क है आपके लिए कि ग्यारह बटे सात को कैसे निकाल करेंगे, कितने तक जाएगा, ठीक है, ये आपको करना है। और ध्यान करना कि चीटिंग मत करना, जितना आए उतना करना है, कहीं देखना नहीं, खुद ही इसे पूरा डिवाइड करना, कैलकुलेटर में मत निकाल लेना, उसमें जाके डाल दो सर लो आ गया सर फोन में देख के, नहीं, खुद से करना, ये आपको होमवर्क है। तो इतना हो गया हमारे पास। अब देखते हैं आवर्ती आसान दशमलव भिन्न को साधारण भिन्न में कैसे बदलते हैं, कैसे बदलेंगे देखो जरा। जैसे एक क्वेश्चन है आपके सामने, जैसे मान लीजिए एक्स बार, जैसे क्वेश्चन क्या है, 0.6 बार को साधारण भिन्न में बदलिए, ठीक है। तो क्या करेंगे, सबसे पहले पहले जो इस ये है इसको हम मानेंगे 0.6 बार। मैं आपको दोनों शॉर्ट ट्रिक्स और लॉन्ग ट्रिक्स दोनों सिखाऊंगा, जो आपको अच्छे लगे आप वो यूज कर लीजिएगा। अब देखो यहाँ पे बार कितने अंकों पर है, एक अंक पर है। सुनना ध्यान से, यहाँ पे बार कितने अंकों पर है, एक अंक पर है। तो दोनों साइड यानी कि इधर भी और इधर भी हम क्या करेंगे, तो देखो इसको हम इस तरीके से ले सकते हैं, ध्यान से समझना, ले सकते हैं। तो मैंने इसको क्या किया, मैंने दो बार ही लिखा है, मैंने इसको क्या लिखा, मैंने इसको मैंने इसको दो बार लिखा। क्यों लिखा है आपको समझ में आ जाएगा अभी। अब मैंने क्या किया, दोनों साइड 10 का गुणा किया। क्यों किया गुणा, गुणा किया क्यों किया भाई, इसलिए किया कि यहाँ पर एक अंक पे बार है तो 10 से करेंगे, दो अंक पे बार होती तो दो से करते यानी कि 100 से करते, तीन पे होती तो 1000 से करते, चार पे होती तो ठीक है 10,000 से करते। तो इतना बड़ा आएगा नहीं आपके। तो यहाँ पे कितना देखो, अब इसको 10 को करेंगे तो कितना जाएगा दस एक्स, इसको करेंगे तो इसको आप इस तरीके समझो, 10 को किया तो ये, ये हो गया, ठीक है। दो अंकों के बाद लगा दो, यहाँ लगा दो कि कितना हो गया 6.6, ये हो गया आपके पास। तो हमारे पास ये समझ में आ गया आपको दोनों, बहुत इजी से चीज़ें समझ आ गई। अब हमारे पास इसको मान लिया हमने इक्वेशन 1, क्या मान ली इक्वेशन 1, और इसको मान ली इक्वेशन 2।
अब क्या किया कि equation sorry equation two equation two में से इक्वेशन वन को हमने क्या किया माइनस, यानी कि दस में दस एक्स में से एक एक्स गया, देखो इसके आगे एक, तो कितना बचा नौ एक्स बचा, कितना बचा नौ, और सिक्स पॉइंट सिक्स में से जीरो पॉइंट सिक्स इस तरह समझो, तो कितना बचा यहाँ पे छः बचा, तो इसी से कट गया, इसी से कट गया, तो यहाँ पे कितना छः बचा। तो ये देखो इसको क्या करेंगे, एक्स बटे छः बटे नौ, और इसे देखो काट जाएगा ये तीन से, तीन छः और तीन तीन नौ। तो ये तो हो गया लॉन्ग मेथड सीखने के लिए, सिखा दिया मैंने आपको। लॉन्ग मेथड अगर भूल जाओ तो इसको आपको याद रखना है। अब आप हम सिखाते हैं आपको शॉर्ट ट्रिक्स, देखते ही आंसर कैसे अलग करोगे। छः बटे नौ आ गया था आंसर, कैसे करोगे देखो जरा, आप इसे नोट डाउन कर लीजिए फटाफट, कर लिया होगा, चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो क्या करना है, जैसे मान लो जीरो पॉइंट सिक्स बार है, कितने अंक पे बार है, तो क्या करना है आपको छह लिखो जो, ठीक है, कितने अंक पे बार है, एक अंक पे बार है तो उतने ही नीचे नौ लिख दो। अगर दो अंक पे तो निन्यानवे लिख देते, तीन पे होती तो तीन बार नौ लिख देते, समझ में। बहुत शॉर्ट ट्रिक बता दी आपको। छह है तो छह लिख दो, और एक अंक पे बार है तो ये एक अंक लिख दिया छह बटे नौ, काट दो, तीन दो छह और तीन तिया नौ, वही आंसर आ गया। वापस समझ लो एक और, जीरो पॉइंट एक तीन जीरो, ये देखो तीन अंक पे बार है तो क्या करेंगे भाई, इन तीनों को लिख लो, एक सौ तीस लिख दिया और छोड़ दो, और ये नीचे कितने बार लिख देंगे, तीन बार नौ लिख देंगे, और ये आंसर आ गया आपके पास। बहुत ईजी है, तो इजी बहुत है, सिर्फ आपको समझना है। दूसरा तरीका भी होता है, वो भी आपको समझाएंगे नेक्स्ट वीडियो में, समझाएंगे उसके बारे में कि मान लो ये वाला क्वेश्चन आ गया, ये अब यहाँ पर तो पहले तो यहाँ पर सब पे थी, अब ये बीच में इस पे नहीं है, तब कैसे करेंगे, तब कैसे आप सॉल्व करेंगे, तब उसका हम आपको अलग तरीके से बताएंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही था। जो अब ये लास्ट वीडियो आएगा इसके बाद, जिसमें आपका जो ये दशमलव भिन्न है वो पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगा, इसमें हम आपको क्वेश्चन कराएंगे, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आप कर लोगे, ठीक है। और प्रैक्टिस कीजिए घर जाके, जो भी आपकी प्रॉब्लम है आप वो हमसे पूछ सकते हैं।